Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की Video में बात करेंगे समय, चाल और दूरी के प्रश्नों की बात करेंगे आज की Video में। दोस्तों ये Video आपका RAILWAY NTPC के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप इस Video को अंत तक देखते रहिए। डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे आपको इस Video में। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन दे रखा है, एक कार तीस किलोमीटर पर आवर की चाल से जाती है तथा बीस किलोमीटर पर आवर की चाल से वापस आती है, तो औसत चाल क्या होगी? औसत चाल के देखिए फॉर्मूला क्या होता है, मैं आपको यहाँ पर बता दूं। औसत चाल, औसत चाल देखिए क्लियर कर लेना अच्छे से, मैं आपको बता दूं। देखिए आपको दिया क्या गया है, एक दूरी है कोई ए से लेकर बी तक की कोई दूरी है, ठीक है। इस दूरी को तीस की चाल से गया, तीस की चाल से गया, ठीक है, और बीस की चाल से क्या हुआ, वापस आया। दूरी आपकी एक ही है लेकिन चाल आपकी अलग अलग है, तो एक तीस की चाल, एक बीस की चाल, ठीक है दोस्तों। तो देखिए इसके लिए क्या फॉर्मूला होता है औसत चाल निकालने के लिए, जब एक ही चाल को दो बार किया है उसने तो टू, दो बार किया है तो उसके लिए टू आ जाएगा। ए बी, ए मतलब पहली चाल, बी मतलब दूसरी चाल, डिवाइड में क्या रहेगा, ए प्लस का बी, ठीक है, मतलब दोनों चालों का योग। क्लियर है। अब देखिए टू इंटू ए आपके क्या है, पहली चाल मतलब तीस हो गई, बी आपकी दूसरी चाल मतलब बीस हो गई, और ए बी मतलब तीस और बीस कितना हो जाएगा, नीचे पचास हो जाएगा। क्लियर है। जीरो से जीरो काट दीजिए, पाँच छिंग तीस कट जाएगा, दो छिक्के बारह, बारह दूनी चौबीस, कितना निकल के आया दोस्तों, चौबीस। आपसे पूछा क्या था, औसत चाल क्या होगी, ठीक है दोस्तों। तो औसत चाल क्या है, चौबीस किलोमीटर पर आवर की। औसत चाल क्या होगी दोस्तों, चौबीस किलोमीटर पर आवर की क्या हो जाएगी दोस्तों, आपकी औसत चाल हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, यदि इस क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में बता देना। अगला क्वेश्चन है, एक व्यक्ति 20 किलोमीटर तथा 30 किलोमीटर की दूरी क्रमशः 5 किलोमीटर पर आवर तथा 20 किलोमीटर पर आवर की चाल से तय करता है, तो उसकी औसत चाल ज्ञात करें। देखिए पिछला क्वेश्चन दे रखा था, उसमें आपको चाल दे रखी थी अलग अलग, लेकिन दूरी उसमें क्या थी, एक थी, लेकिन इसमें दो दूरियां अलग अलग, एक 20 की दूरी है, एक 30 की दूरी है, और दोनों को अलग अलग तय करता है, 5 किलोमीटर की चाल से और 20 किलोमीटर की चाल से अलग अलग तय करता है। ठीक है दोस्तों, तो देखिए इसे करने का क्या तरीका आपका, पूछा क्या गया है, औसत चाल। तो औसत चाल बराबर कैसे निकालेंगे इसको, देखिए औसत चाल, जब आपकी दूरी एक होती, दूरी आपकी एक ही होती और चाल अलग होती तो पिछले वाले फॉर्मूले से निकाल लेते हैं, लेकिन इसमें दूरी भी अलग अलग दी है तो कैसे निकालेंगे। औसत चाल बराबर क्या होता है दोस्तों, चाल बराबर होता है दूरी बट्टे समय, ठीक है, चाल बराबर होता है दूरी बट्टे समय। और देखिए दूरी आपकी क्या है, एक तो बीस की दूरी है, एक तीस की दूरी है, ठीक है, कितनी की है, एक बीस की दूरी है और एक तीस की दूरी है। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब देखिए नीचे क्या लिखना है, समय। समय देखिए आपको क्या करना है, समय बराबर क्या होता है दोस्तों, दूरी बट्टे चाल। समय आपको निकालना है, समय बराबर क्या होता है, दूरी बट्टे चाल। मैं यहाँ पर लिख देता हूं, समय बराबर होता है दूरी बट्टे चाल।
ठीक है दोस्तों, तो देखिए दूरी कितनी है आपकी, दूरी है बीस की, तो बीस लिख लेंगे, बटे में चाल कितनी है आपकी, चाल है पाँच किलोमीटर की, तो पाँच प्लस दूरी है आपकी दूसरी तीस की और चाल कितनी है आपकी बीस की। क्लियर है दोस्तों, यहाँ तक समझ में आ गया। अब देखिए बीस और तीस कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा, बटे में इन दोनों का एलसीएम ले लेंगे, इन दोनों का एलसीएम कितना आ जाएगा, एलसीएम आपका बीस आ जाएगा। अब पाँच से बीस को काटेंगे चार बार जाएगा, चार का बीस से मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा, चार का बीस में करेंगे तो अस्सी हो जाएगा, प्लस का बीस से इसे काटेंगे एक बार ही जाएगा, एक का तीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका तीस ही रहेगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ तक क्लियर हो गया। अब देखिए पचास बटे में क्या आ जाएगा अस्सी और तीस एक सौ दस बटे में कितना आ जाएगा बीस। अब ये बीस ऊपर आ जाएगा, ये बीस ऊपर आ जाएगा तो कितना हो जाएगा, बीस का मल्टीप्लाई दो में कर दो, पाँच दूनी दस, दस हो जाएगा, एक ये जीरो एक ये जीरो मतलब दो जीरो हो जाएंगे, एक हज़ार बटे कितना आ जाएगा एक सौ दस आ जाएगा। अब एक जीरो से एक जीरो कटा लेंगे तो आपका आंसर कितना हो जाएगा सौ बट्टे ग्यारह, यही हो जाएगा दोस्तों आपका आंसर। क्लियर हो गया। यदि किसी को कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में बता देना, फिर से समझा देता हूं दोस्तों। यदि आपको ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए जिसमें अलग अलग दूरी दी जाए और चाल भी उनको अलग अलग दी जाए, तो चाल बराबर क्या होता है, दूरी बट्टे समय। दूरी आपको क्या दे रखी है, एक बीस की है एक तीस की है, लिख लिया। अब समय निकालना है, समय बराबर क्या होता है, समय बराबर दूरी बट्टे चाल। दूरी आपकी बीस की है, चाल क्या है आपकी पाँच है, ठीक है, प्लस दूरी कितनी आपकी तीस है, चाल कितनी आपकी बीस है, बटे बीस लिख देंगे। ऊपर इन दोनों को जोड़ा पचास हो गया, ठीक है। इन दोनों का हमने एलसीएम लिया तो बीस आएगा, पाँच से बीस को काटेंगे चार बार जाएगा, चार का बीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो अस्सी आ जाएगा, ठीक है। और बीस से बीस को काटेंगे एक बार ही कटेगा, एक का तीस से मल्टीप्लाई करेंगे तीस ही रहेगा, ठीक है दोस्तों। अब ये पचास हो गया, इन दोनों को जब प्लस किया तो एक सौ दस हो गया, अब बटे में बीस आ गया। ये बीस कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा मल्टीप्लाई में, तो पचास का मल्टीप्लाई बीस से करेंगे तो एक हज़ार हो जाएगा, ठीक है। एक हज़ार बट्टे कितना हो जाएगा एक सौ दस, तो जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, तो सौ बट्टे ग्यारह क्या हो जाएगा दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ अब अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा, कोई भी डाउट नहीं होगा, ठीक है दोस्तों। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक 1600 मीटर लंबी रेलगाड़ी 800 मीटर लंबे पुल को 40 सेकंड में पार कर जाती है तो उसकी चाल क्या होगी। ठीक है दोस्तों, पूछा क्या है चाल क्या होगी, ठीक है। तो चाल बराबर क्या होता है दोस्तों, चाल बराबर होता है दूरी बटे समय। पूरा ये पूरा चैप्टर आपका चाल दूरी और समय पर ही चलता है, चाल दूरी समय पर चलता है। अब देखिए दूरी क्या आपकी सोलह सौ है, सोलह सौ, दूसरी दूरी क्या है आठ सौ है, प्लस कर देंगे आठ सौ, ठीक है, बटे में समय कितना दे रखा है चालीस सेकंड का आपका समय दे रखा है तो चालीस लिख दीजिए। क्लियर हो गया। इन दोनों को जोड़ लेंगे कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा चौबीस सौ बटे का कितना आ जाएगा चालीस। जीरो से जीरो काट दीजिए, चार से कट जाएगा चार छिंग चौबीस और एक ही जीरो मतलब साठ। कितनी बार कट गया दोस्तों, साठ बार कट गया। तो यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा साठ मीटर पर सेकेंड।
क्लियर हो गया दोस्तों। देखिए मैं आपको एक चीज़ और क्लियर करा दूं, यहाँ पर आप देखेंगे 1600 मीटर, 800 मीटर, दूरी कितनी है मीटर में दे रखी है, ठीक है, और समय आपको कितना दे रखा है दोस्तों, आपका सेकंड में दे रखा है। आंसर किस में आएगा, मीटर पर सेकंड में आएगा। क्लियर हो गया दोस्तों। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक 1500 मीटर लंबी रेलगाड़ी 72 किलोमीटर पर आवर की चाल से 300 मीटर लंबे पुल को पार करने में कितना समय लेगी। पूछा गया है समय लेगी, समय पूछा गया, तो समय बराबर क्या होता है दोस्तों, समय बराबर होता है दूरी बट्टे चाल, दूरी बट्टे चाल होता है समय बराबर, ठीक है। दूरी कितनी है 1500 की और 300 की, प्लस कर दीजिए दोनों को, 1500 300 1800 हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, 1500 300 1800। अब देखिए यहाँ पर आपको क्या पूछा गया है, देखिए दूरी आपकी मीटर में दी गई है, चाल आपकी किलोमीटर पर आवर में दी गई है। या तो आप किलोमीटर पर आवर को मीटर में बना लो या मीटर को किलोमीटर पर आवर में बना लो, ठीक है दोस्तों, यही तो होता है। आपको क्या करना है, यूनिट सेम करनी है, या तो चाल को भी मीटर में बना लो या मीटर को भी आप किलोमीटर पर आवर बना लो। तो इसमें क्या करेंगे दोस्तों, किलोमीटर पर आवर को मीटर में बना लेंगे, ठीक है दोस्तों। मतलब बड़ी यूनिट को जब छोटी यूनिट में कन्वर्ट करते हैं, देखिए चाल कितनी दे रखी है आपको, 72 की दे रखी है। समझा देता हूं दोस्तों, देखिए 72 की आपकी किलोमीटर, ये क्या है मीटर, मीटर छोटा होता है, किलोमीटर बड़ा होता है। तो आप किलोमीटर को मीटर में चेंज कर रहे हैं, मतलब बड़ी यूनिट से छोटी यूनिट में आ रहे हैं, तो छोटी संख्या ऊपर रहेगी, मतलब छोटी संख्या क्या है पाँच बटे अठारह हो जाएगा। यदि आप मीटर को किलोमीटर में चेंज करते, छोटी यूनिट से बड़ी यूनिट में जाते तो बड़ी संख्या ऊपर आ जाती है, बड़ी यूनिट से छोटी यूनिट में आते हैं तो छोटी संख्या ऊपर आ जाती है। क्लियर हो गया। अठारह चौक बहत्तर कट जाएगा, चार पंचे बीस हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। कितना हो गया, ये हो गया बीस मीटर पर सेकंड की आपकी दोस्तों चाल निकल के आ गई। आपने क्या किया, मीटर में चेंज कर लिया, किलोमीटर को मीटर में चेंज कर लिया बीस मीटर पर सेकंड में, ठीक है दोस्तों। चाल कितनी होगी दोस्तों आपकी, बीस की होगी। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब देखिए जीरो से जीरो काट दो, दो ने में अठारह कट जाएगा और एक ये जीरो, मतलब नब्बे सेकंड का क्या लगेगा दोस्तों आपको, समय लगेगा। कितना समय लगेगा, नब्बे सेकंड का समय लगेगा पुल को पार करने में, ठीक है दोस्तों। कोई भी डाउट हो तो बता देना। समय बराबर होता है दूरी बटे चाल। दूरी आपकी कितनी है पंद्रह सौ, तीन सौ, अठारह सौ। चाल आपकी देखिए यहाँ किलोमीटर में दे रखी है लेकिन दूरी मीटर में है, तो इसे भी क्या करें, आप इसे भी मीटर बना लो। तो आपने क्या किया, इसे भी मीटर बना लिया। मीटर कितना लेकर के आया, बीस मीटर का, तो चाल कितनी निकले बीस मीटर पर सेकंड, तो बीस से डिवाइड कर दो, बस आपका आंसर निकल के आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक बारह सौ मीटर लंबी रेलगाड़ी नब्बे किलोमीटर की चाल से किसी पुल को पार करने में दो मिनट का समय लेती है, तो पुल की लंबाई ज्ञात करें। पुल की लंबाई इसमें ज्ञात करनी है, ठीक है दोस्तों, कितनी है देखिए आपको पूछा गया है लंबाई याद करनी है, और मैं आपको बता दूं यहाँ मीटर में दे रखा है, यहाँ किलोमीटर पर आवर में दे रखा है। तो आप क्या करें, किलोमीटर पर आवर को मीटर बना लें या मीटर को किलोमीटर बना लें, ठीक है दोस्तों, एक ही यूनिट आपको बनाना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, इस नब्बे किलोमीटर को मीटर में चेंज कर लेते हैं। जब इसे मीटर में चेंज करेंगे, बड़ी यूनिट से छोटी यूनिट में आएंगे तो छोटी संख्या ऊपर आएगी बड़ी संख्या नीचे आएगी। क्लियर है? अट्ठारह पच्चीस नब्बे कट जाएगा, पाँच से पाँच मल्टीप्लाई कर दो, पच्चीस मीटर पर सेकंड निकल के आएगा। पच्चीस मीटर आपने मीटर में चेंज कर लिया। अब देखिए पूछा क्या है, समय लेती है तो पुल की लंबाई ज्ञात करें। तो देखिए समय आपको बता दूं, समय कितना दे रखा है यहाँ पर, समय दे रखा है दोस्तों दो मिनट का, दो मिनट का आपको समय दे रखा है। क्लियर हो गया? दो मिनट बराबर कितनी होती है दोस्तों, एक सौ बीस सेकेंड होती हैं। दो मिनट बराबर कितनी होती हैं, एक सौ बीस सेकेंड होती हैं। अब देखिए पुल की लंबाई पूछी गई है, लंबाई मतलब दूरी पूछी गई है कितनी है, ठीक है, पुल की दूरी पूछी गई है। तो दूरी बराबर दोस्तों क्या होता है, देखिए दूरी बराबर होता है, दूरी बराबर होता है चाल गुणा समय। ठीक है दोस्तों, चाल कितनी है आपकी, चाल है पच्चीस की। ठीक है, चाल कितनी निकल के आई है आपकी, चाल निकल के आई है दोस्तों पच्चीस की, तो पच्चीस लिख लीजिए। समय कितना निकल के आया है, समय है दोस्तों आपका एक सौ बीस का, तो एक सौ बीस लिख दीजिए। क्लियर हो गया। इन दोनों का मल्टीप्लाई कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। तो इन पच्चीस का मल्टीप्लाई बारह से करेंगे तो कितना निकल के आ जाएगा, तीन हज़ार मीटर की दूरी निकल के आ जाएगी। अब देखिए तीन हज़ार मीटर की ये जो दूरी निकल के आई है, इसमें बारह सौ मीटर लंबी रेलगाड़ी भी प्लस हो रही है। क्लियर है दोस्तों, टोटल दूरी निकल के आई है ये तो रेलगाड़ी की और पुल की, जिसमें बारह सौ मीटर लंबी आपकी रेलगाड़ी भी है। तो इस तीन हज़ार में से बारह सौ को माइनस कर देंगे रेलगाड़ी को, तो पुल की लंबाई पता चल जाएगी। तो इसमें से आप बारह सौ को कर दीजिए माइनस, कितना बचेगा दोस्तों, अठारह सौ बचेगा। अठारह सौ ही क्या है आपकी पुल की लंबाई हो गई। तो अठारह सौ क्या हो जाएगा दोस्तों, आपका सही आंसर हो जाएगा। किसी को कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में दोस्तों बता देना। देखिए टोटल दूरी कितनी निकल के आई है आपकी, तीन हज़ार बारह सौ है आपकी रेलगाड़ी की लंबाई, बारह सौ को माइनस करना पड़ेगा तभी तो पुल की लंबाई बचेगी, तो अठारह सौ बचेगी आपकी पुल की लंबाई। क्लियर हो गया दोस्तों, कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में बता देना। दोस्तों यदि Video पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।